हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं चेहरे को एलोवेराGel से अगर आप मसाज करते हो, एलोवेराGel लगाते हो तो चेहरे पे क्या प्रभाव देखने को मिलता है। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है एलोवेराGel एक ऐसा प्राकृतिक कंटेंट है, नेचर की एक ऐसी देन है जिसके अंदर बहुत ढेर सारे गुण होते हैं। चाहे वो आप कंज्यूम करें या फिर स्किन पे लगाएं, चेहरे को नमी प्रदान करना, ग्लो प्रदान करना और भी आपके स्किन के लिए बहुत ही चमत्कारी गुण रखने का काम ये एलोवेरा कर देता है। इसके हम कंप्लीट फायदे के बारे में बताएंगे, क्या-क्या फायदा रखता है, साथ ही साथ इसके अंदर क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं, सब कुछ बताएंगे, संपूर्ण जानकारी मिलेगी। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, अगर हम सबसे पहले बात करते हैं एलोवेरा होता क्या है, जिसे हम हिंदी में घृत कुमारी भी बोलते हैं। आयुर्वेद में इसे बहुत ही सुपीरियर रखा गया है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एलोवेरा की लगभग 200 प्रजातियां, 200 स्पीसीज पाई जाती हैं, जिसमें से 5 स्पीसीज ह्यूमन यूज के लिए बनाई गई हैं। अगर एलोवेरा में बात करते हैं क्या-क्या चीजें पाई जाती हैं, तो 18 प्रकार के मिनरल्स होते हैं, 15 अमीनो एसिड पाए जाते हैं और अगर बात करते हैं 12 प्रकार के विटामिन होते हैं, जो कि इसकी तासीर गर्म होती है, खाने के लिए भी होती है, इसका जूस भी आप पी सकते हो और कंज्यूम भी कर सकते हो, बहुत पौष्टिक होता है। लेकिन अगर हम स्किन की बात कर ले, पत्तियों को छील के आप जूस वगैरह बना के कंज्यूम कर सकते हो, लेकिन स्किन पे भी इसका बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही चमत्कारी गुण होता है, है ना। तो ओवरऑल तो बात करते हैं इसमें जो मिनरल, विटामिन और ये सारी चीजें तो पाई जाती हैं, लेकिन साथ ही साथ आपके स्किन की देखभाल के लिए भी एलोवेराGel का उपयोग करना बहुत ही बेस्ट माना जाता है। अगर हम बात करते हैं एलोवेरा का क्या-क्या फायदा होगा, तो उसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि भैया स्किन के लिए बेस्ट होगा। सबसे पहली बात, ये ड्राई स्किन को मॉइस्चराइज करती है। जी हाँ, जो ड्राई स्किन है, सर्दियों में खासकर ड्राई वगैरह हो जाती है, उसको मॉइस्चराइज करने के लिए बेस्ट चीज होती है। साथ ही साथ जो इरिटेटेड स्किन होती है, बहुत ज्यादा खुजली वगैरह होती है, उसके लिए भी ये बेस्ट मानी जाती है। एक तरह से दवा लगाने, क्रीम लगाने से अच्छा इसको लगा सकते हो। साथ ही साथ अगर बात करते हैं जो एजिंग की साइन है, जो झाइयां वगैरह है, है ना, जो झुर्रियां पड़ती हैं, उसको भी कम करने का काम एलोवेरा कर देता है या एलोवेरा का जेल कर देता है। फिर अगर बात करते हैं जो आपके दाग धब्बे, ब्लेमिशेस हैं, जो आपके पिंपल हैं, है ना, उनसे भी लड़ने का काम करता है, उनको दबाने का, उनको दूर करने का काम एलोवेराGel कर देता है। फिर अगर हम बात करते हैं जो डार्क सर्कल होता है उसको रिमूव करता है। साथ ही साथ जो बहुत ज्यादा पपड़ी वगैरह बन जाती है स्किन पे, उसको भी रिमूव करने के लिए एलोवेरा बेस्ट औषधि, बेस्ट नेचुरल कंटेंट माना जाएगा। फिर अगर हम बात करते हैं जो आपका सनबर्न होता है, झाइयां वगैरह हो गई, जो आपके धूप वगैरह में जाने से कालापन हो गया, उसको भी ट्रीट करने के लिए एलोवेरा एक नंबर का माना जाता है।
साथ ही साथ जो एक्जिमा, सोरियासिस की समस्या होती है, है ना, बहुत ज्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम होती है जब स्किन पे सोरियासिस हुआ या कोई इन्फेक्शन वगैरह हो गया, उसको भी ट्रीट करने के लिए आपका एलोवेराGel बेस्ट औषधि मानी जाएगी। साथ ही साथ जो डेड स्किन सेल है उनको भी रिमूव करती है, स्किन के लिए रिजर्वेशन का काम करती है, स्किन को स्मूथ बनाती है, स्किन को ग्लोइंग बनाती है, चमकदार बनाती है। ओवरऑल आपकी स्किन के हेल्थ के लिए, स्किन को यहाँ पे ब्राइट रखने के लिए एलोवेरा एक बेस्ट औषधि, बेस्ट मेडिसिन यहाँ पे मानी जाएगी। तो देख सकते हो इस एलोवेरा का चेहरे पे, स्किन पे कितना बेहतरीन असर देखने को मिलता है और एलोवेराGel लगाना हमारे चेहरे के लिए बेस्ट मानी जाएगी, है ना। तो इन इन चीजों में इसका उपयोग हुआ और ये, ये चीजें पाई गई, इसको आप जरूर लगा सकते हो, मसाज कर सकते हो, जिससे चेहरे पे ये सारी जो भी समस्याएं हैं वो दूर होगा और चेहरे पे अच्छा निखार आएगा। जानकारी अच्छी लगी हो, कुछ सीखने को मिला हो तो औरों तक जरूर Share करें। इसी तरीके से ढेर सारे स्किन से जुड़े प्रोडक्ट की जानकारी आपको चैनल पे मिल जाएगी, विजिट कीजिएगा, लाइक Share सब्सक्राइब करते रहिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। एलोवेराGel लगाते रहिए। Thank you so much, all the very best.